हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि MCC ऑल इंडिया कोटा का 15% का stray vacancy round start हो चुका है। इसके रजिस्ट्रेशन वगैरह शुरू हो चुके हैं। इसके ऊपर मैं डिटेल्ड वीडियो आपको दे चुका हूं कि इसमें कौन कैंडिडेट एलिजिबल रहेगा, कौन एलिजिबल नहीं रहेगा, इसकी क्या गाइडलाइंस जो है एमसीसी द्वारा जो रिलीज़ की गई थी उसकी क्या गाइडलाइंस रहेंगी, सभी कुछ मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता चुका हूं। अगर आपने वीडियो नहीं देखी हो तो चैनल पर जाकर देख सकते हैं। हालांकि इसकी मैं वैकेंसीज वगैरह के बारे में बता चुका हूं कि कितनी वैकेंसीज बची हुई हैं आपकी stray vacancy round के लिए, ठीक है। टोटल पोस्ट की बात करूं तो लमसम फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, ऐसी कुछ दो हज़ार चार सौ उनासी उनहत्तर ऐसी कुछ पोस्ट हैं। आप अप्रोक्सीमेट मानकर चल सकते हैं 2500 अप्रोक्सीमेट, ठीक है। इतना इसमें पोस्ट अभी बचा हुआ है। अगर मैं AIIMS कॉलेज की बात करूं और ऑल इंडिया के अंदर टोटल 19 AIIMS कॉलेज है, इसमें टोटल 119 सीट बची हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि काफ़ी छात्र मुझे कमेंट्स कर रहे थे कि सर हमारे इतने मार्क्स से क्या हमें मिलेगा कॉलेज या फिर नहीं मिलेगा। तो मैं एक इसकी एक्सपेक्टेड CUTOFF आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके कितने मार्क्स हों तो आपको एक कॉलेज मिल सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया हो, वीडियो को लाइक करने के बाद चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप सभी को पता है कि Technical Hindi Guruji चैनल आपको सभी अपडेट्स वीडियो के माध्यम से बताता रहता है। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। CUTOFF देखकर आप डिसाइड कीजिएगा कि आपको कौन सा कॉलेज चाहिए और कितने आपके मार्क्स हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर मैं बात करूँ आपकी AIIMS stray vacancy round expected cut off की। तो देखिए फ्रेंड्स, ऐसे छात्र जो AIIMS कॉलेज लेना चाहते हैं, ठीक है, यानी कि वो चाहते हैं क्योंकि AIIMS कॉलेज में अभी भी 119 सीट वैकेंट है, 19 AIIMS हैं टोटल इंडिया के अंदर, और इंडिया में टोटल 19 में 119 सीट अभी वैकेंट है सभी कैटेगरी की लगा करके। तो देखिएगा, अगर आप AIIMS कॉलेज लेना चाहते हैं stray vacancy round में, तो अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो अगर आपका मार्क्स जो है, देखिएगा ऑल इंडिया रैंक की बात यहाँ कर रहा हूँ मैं, अगर आपकी रैंक जो है 9900 से 10000 है तो आपको जनरल कैटेगरी में AIIMS कॉलेज मिल सकता है। अब मैं ये नहीं बता रहा आपकी को कौन सा कॉलेज AIIMS मिल सकता है, 19 में से कोई सा भी आपको मिल सकता है AIIMS. अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, अगर आपके मार्क्स जो है 9900 से 10300 के लमसम है तो आपको AIIMS ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए मिल सकता है। ओबीएस, ओबीसी की बात करूं तो 11000 से 11500 के बीच अगर आपका मार्क्स बढ़ रहा है तो आपको कॉलेज मिल सकता है। सॉरी, मार्क्स नहीं है, ऑल इंडिया रैंक है, ध्यान रखना। एससी कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो 67,500 से लेकर 68,000 के बीच अगर आपका स्कोर बन रहा है, रैंक आपकी बढ़ रही है ऑल इंडिया, तो आपको जो है एससी, एससी कैटेगरी में मिल सकता है।
एसटी कैटेगरी की बात की जाए तो आठ पिचासी हज़ार से छियासी हज़ार के बीच अगर आपका रैंक बनना है ऑल इंडिया तो आपको एसटी कैटेगरी मिल सकता है। इसी के साथ फ्रेंड्स यहाँ पर मैं देखिएगा BHU की यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो देखिए फ्रेंड्स ये BHU का जो है मैंने यहाँ पर सेकंड राउंड का ऑल इंडिया का CUTOFF यहाँ दे दिया है और यहाँ पर mop up round का दे दिया है। BHU ओपन की बात करूँ और AMU ओपन की बात करूँ तो देखिए फ्रेंड्स आप यहाँ से mop up round से लगाकर ये देख सकते हैं कि आप कितने मार्क्स होने चाहिए। देखिए फ्रेंड्स सबसे पहली बात तो ये है कि अगर छात्रों को सेकंड राउंड जो ऑल इंडिया CUTOFF गई थी जनरल कैटेगरी में 970 गई थी ऑल इंडिया रैंक आपकी जनरल कैटेगरी की। भाई फ्रेंड्स mop up round की बात की जाए तो 970 ऑल इंडिया रैंक आपकी mop up round की गई थी। इसी के साथ आप यहाँ देख सकते हैं अगर आप stray vacancy round में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो stray vacancy round के लिए इससे आप ये अंदाज लगा सकते हैं कि लमसम आपकी 900 आप थोड़ा दो चार नंबर कम या ज़्यादा करके आप इसका अंदाज लगा सकते हैं। अगर आपकी जो रैंक है इससे ज़्यादा जा रही हो, ठीक है, दो चार ऐसे जैसे कह सकते हैं आप 980 के लमसम हो रही हो, ठीक है, नौ सौ पचहत्तर के लमसम अगर आपका रैंक बढ़ रहा होगा तो आपको यहाँ BHU जनरल कैटेगरी में मिल सकता है। EWS में सेकंड राउंड की ऑल इंडिया कोटा की मैं बता रहा हूँ, ये दो हज़ार चार सौ सत्तावन सेकंड राउंड में रही थी और mop up round में 2711 रही थी। अगर आपका EWS कैटेगरी में stray vacancy round में 2720 या 30 अगर आपका बढ़ रहा होगा ऑल इंडिया रैंक तो आपको यहाँ कॉलेज मिल सकता है। उसके बाद OBC में mop up round में यहाँ पर एक हज़ार नौ सौ सतासी गई थी और यहाँ पर अगर आपका OBC कैटेगरी से है, अगर आप BHU में एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर आपका दो हज़ार के लमसम अगर आपका रैंक बन रहा होगा ऑल इंडिया तो आपको यहाँ कॉलेज मिल सकता है। एससी कैटेगरी में पैंतालीस हज़ार एक सौ बयासी गया था mop up round में। अगर आपका पैंतालीस हज़ार कह सकते हैं पैंतालीस हज़ार दो सौ के लमसम अगर आपका बढ़ रहा होगा ऑल इंडिया रैंक तो आपको कॉलेज मिल सकता है BHU में। एसटी कैटेगरी में बत्तीस हज़ार पाँच सौ चौहत्तर यहाँ पर गया था, इसमें बत्तीस हज़ार पाँच सौ बत्तीस हज़ार पाँच सौ अस्सी कह सकते हैं चाहे नब्बे कह सकते हैं, अगर आपका इतना ऑल इंडिया रैंक हो रहा होगा तो एसटी कैटेगरी में आपको BHU मिल सकता है। उसके बाद यहाँ पर मैं बात करूँ आगे तो उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं अगर आप AMU में कॉलेज लेना चाहते हैं तो AMU में जनरल के लिए फ्रेंड्स सेकंड राउंड में जो CUTOFF रुकी थी ऑल इंडिया कैटेगरी की, ऑल इंडिया कोटा से वो चार हज़ार छः छः सौ सड़सठ रुकी थी और जनरल में mop up round में पाँच हज़ार पचहत्तर रुकी थी। तो अगर आपका stray vacancy round में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो अगर आपका पाँच हज़ार एक सौ पचास या पाँच हज़ार एक सौ सत्तर के लमसम अगर आपका स्कोर बढ़ रहा होगा, ठीक है, पाँच हज़ार एक सौ पचास और एक सौ सत्तर के बीच में अगर आपका रैंक होगा तो आपको AMU भी अलॉट हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये CUTOFF मुझे बतानी थी जो कि एक एक्सपेक्टेड CUTOFF है। इसके रिगार्डिंग फ्रेंड्स और कोई छात्र को कुछ दिक्कत प्रॉब्लम हो तो कमेंट में पूछ सकता है। ये CUTOFF मैंने mop up round का इसलिए आपको बताया सेकंड राउंड का, जिससे आप ये अनुमानित लगा सकते हैं कि हाँ हमारा इतना मार्क्स होगा तो हमें कॉलेज यहाँ पर अलॉट हो जाएगा, ठीक है।
और इससे रिलेटेड जिसकी गाइडलाइंस वगैरह, वैकेंसीज वगैरह सभी कुछ मैं आपको बता चुका हूँ। तो चलिएगा फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए इस वीडियो में इतना ही था। और कोई भी दिक्कत परेशानी हो तो मुझसे कमेंट में जरूर पूछिएगा।